Hello and welcome to Krishna classes. कई बार कुछ बच्चों को कहानी बनाने में इतना मजा आता है कि वो बैठे-बैठे अपनी कल्पना को पंख दे देते हैं और कोई भी कहानी बना देते हैं। The open window भी एक ऐसी ही लड़की के बारे में है जो एक अजनबी के घर आने पर उसे एक ऐसी काल्पनिक कहानी सुनाती है जिसे सुनकर वो डर जाता है। सबसे मजेदार बात यह है कि ये कहानी जब हम पढ़ रहे होते हैं तब हमारी आंखों के ठीक सामने बन रही होती है। है ना इंटरेस्टिंग? तो आइए पढ़ते हैं The Open Window और इसको लिखा है साकी ने। उस पंद्रह साल की काम और कॉन्फिडेंट यंग लेडी ने कहा, मिस्टर नटेल, मेरी आंटी अभी तुरंत ही नीचे आ जाएंगी। इस बीच तो आपको कोशिश करके मुझे ही झेलना पड़ेगा, यानी आपको तब तक मुझसे ही बात करनी पड़ेगी। फ्रैम्पटन नटल ने कुछ ऐसा कहने का इंडेवर किया या प्रयास किया जिससे कि उस क्षण जो भतीजी या नीज उनके सामने बैठी हुई थी उसकी तारीफ हो, उसे कॉम्प्लीमेंट वो दे सकें और ऐसा करने में आंटी जो अभी आने वाली थी वो भी इग्नोर ना हो। प्राइवेटली या अपने मन में मिस्टर नटल के मन में डाउट था कि एक के बाद एक टोटल स्ट्रेंजर्स से, ऐसी फॉर्मल विजिट्स से या औपचारिक मुलाकातों से जो नर्व क्योर का उनका इलाज चल रहा था उस इलाज में मदद मिलेगी। इस बारे में उन्हें पहले से भी ज्यादा अब कहीं शक होने लगा था। जब वो गांव की इस एकांत जगह में माइग्रेट करने के बारे में सोच रहे थे तब मिस्टर नटेल की बहन ने कहा था, मुझे पता है, I know how it will be, ये तुम्हारे लिए कैसा होगा। तुम उस जगह जाओगे और वहां जाकर खुद को बिल्कुल हाइड कर लोगे, बरी कर लोगे, सबसे अलग थलग रहोगे, किसी भी लिविंग सोल से बात नहीं करोगे और मॉपिंग या उदास रहने की वजह से तो तुम्हारी नर्व्स या मानसिक स्थिति पहले से भी ज्यादा खराब हो जाएगी। मैं वहां जिन लोगों को जानती हूँ उन सब के लिए तुम्हें लेटर ऑफ इंट्रोडक्शन देती हूँ। उनमें से जितना मैं याद कर पा रही हूँ कई लोग तो बहुत अच्छे थे। फ्रैम्पटन नटल सोचने लगे कि मिसेस सेपल्टन या वो महिला जिन्हें वो एक लेटर ऑफ इंट्रोडक्शन दे रहे थे, क्या उन नाइस या अच्छे लोगों में शामिल थीं? क्या आप यहाँ पर कई लोगों को जानते हो? नीज या भतीजी ने पूछा। उसे जब लगा कि उन दोनों ने काफी देर तक चुपचाप रहकर सफिशिएंट कम्युनियन कर लिया था, यानी एक दूसरे के पहनावे को, चेहरे और भावभंगिमा को देखकर बहुत सी बातें समझ ली थीं, तो उसने पूछा, क्या आप यहाँ पर कई लोगों को जानते हो? उसके ऐसा पूछने के पीछे एक खास मकसद था और वो मकसद क्या था ये तो हम बाद में ही जान पाएंगे।
फ्रैम्पटन ने कहा, हार्डली अ सोल, मैं तो यहाँ मुश्किल से ही किसी को जानता हूँ। मेरी बहन यहाँ चार साल रही थी और उन्होंने मुझे यहाँ के कुछ लोगों के लिए लेटर्स ऑफ इंट्रोडक्शन दिए थे। ये आखिरी बात उन्होंने बहुत पश्चाताप या रिग्रेट की टोन में कही। फिर उस आत्मविश्वासी यंग लेडी ने पूछा, तो फिर इसका मतलब है कि आप मेरी आंटी के बारे में कुछ भी नहीं जानते हो? कॉलर या आगंतुक ने स्वीकारा, हाँ, मैं तो सिर्फ उनका नाम और पता ही जानता हूँ। वो सोच रहा था कि क्या मिसेस सैपल्टन मैरिड हैं या फिर विडो हैं। उस कमरे में कुछ अनडिफाइनेबल समथिंग, यानी कुछ ऐसा था जिसे डिफाइन तो नहीं कर सकते थे, पर उससे लग रहा था कि उसमें पुरुष भी रहते हैं। उस बच्ची ने कहा, उनके साथ सिर्फ तीन साल पहले एक बड़ी दुखद घटना हुई थी। ये घटना आपकी बहन के यहाँ से जाने के बाद हुई थी। फ्रैम्पटन ने पूछा, ट्रेजेडी? दुखद घटना? इतने शांत कंट्री स्पॉट या गांव की जगह में किसी दुर्घटना का होना बिल्कुल संभव ही नहीं लग रहा था। आप सोच रहे होंगे कि हमने अक्टूबर की दोपहर में इस खिड़की को क्यों खोल रखा है। भतीजी ने एक बड़ी फ्रेंच विंडो जो लॉन में खुलती थी उसकी तरफ इशारा करते हुए कहा। फ्रैम्पटन ने कहा, साल के मौसम के हिसाब से तो अभी इस समय काफी गर्म है, यानी वैसे अक्टूबर में इतना गर्म होता नहीं है, पर फिर भी इस समय काफी गर्म मौसम है। पर क्या इस खिड़की का उस दुर्घटना से कोई संबंध है? बिल्कुल ठीक तीन साल पहले आंटी के हस्बैंड और उनके दो छोटे भाई इसी खिड़की के रास्ते शूटिंग यानी शिकार करने गए थे। वो कभी वापस नहीं लौटे। घास के मैदानों या मूअर को पार करके अपने फेवरेट शूटिंग ग्राउंड पर जाते समय वो तीनों एक बड़े ही खतरनाक दलदल यानी ट्रेचरस बॉग में धंस गए थे। आप जानते हैं, उस साल भीषण गर्मी का मौसम था और ये वेट समर था, यानी बहुत बारिश हुई थी, और इसलिए जो जगहें दूसरे सालों में सेफ थीं वो जगहें भी बगैर किसी वार्निंग के धंसने लगीं। उनके शरीर कभी रिकवर नहीं हो पाए। ये इस दुर्घटना का सबसे ड्रेडफुल पार्ट था। यहाँ पर बच्ची की आवाज ने जो सेल्फ पजेशन था या आत्मविश्वास था वो खो दिया और वो फॉल्टरिंगली यानी हिचकिचाते हुए कहने लगी, बेचारी आंटी हमेशा ये सोचती हैं कि वो लोग किसी दिन वापस आ जाएंगे। वो और छोटा ब्राउन स्पैनियल यानी झबरा कुत्ता जो उन्हीं के साथ खो गया था, और वो उसी खिड़की से वैसे ही वापस लौटेंगे जैसे कि वो आया करते थे।
इसीलिए ये विंडो हर शाम जब तक बिल्कुल अंधेरा नहीं हो जाता खुली रखी जाती है। बेचारी आंटी ने मुझे कई बार बताया है कि वो कैसे गए थे। उनके हस्बैंड की बाह पर उनका सफ़ेद वाटरप्रूफ कोट था और उनका छोटा भाई Ronnie Bertie why do you bound गा रहा था, जैसा कि वो हमेशा उनको चिढ़ाने के लिए गाया करता था, क्योंकि वो कहती थी कि इससे उनको मानसिक परेशानी होती थी। It got on her nerves. आपको मालूम है, कई बार ऐसी ही क्वाइट इवनिंग्स को मेरे मन में एक अजीब सी क्रीपी फीलिंग या सनसनीखेज भावना आती है कि वो उसी खिड़की से चलते हुए वापस आ जाएँगे। उसने अपनी बात कांपते हुए समाप्त की। फ्रैम्पटन को बड़ा चैन मिला जब आंटी हड़बड़ाते हुए और देर से आने के लिए माफ़ी मांगते हुए कमरे में आई। उन्होंने कहा, मुझे आशा है वेरा ने आपका मनोरंजन किया होगा। उनके ऐसा पूछने का मतलब था कि वो आपसे बात करती रही होगी और आप बोर नहीं हुए होंगे। फ्रैम्पटन ने कहा, हाँ, उसकी बातें तो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग रही हैं। मिसेस सेपल्टन ने ब्रिस्कली यानी बड़ी तेज़ी से कहा, मुझे आशा है आपको खुली हुई खिड़की से परेशानी नहीं होगी। मेरे हस्बैंड और भाई लोग शूटिंग के बाद डायरेक्टली घर आएँगे और वो हमेशा इसी रास्ते से आते हैं। वो आज स्नाइप का शिकार करने मार्शेस में या स्वैम्प्स में गए हैं, इसलिए उनके चप्पल जूतों से तो मेरी कारपेट बर्बाद ही हो जाएगी। अब आप पुरुष लोग तो ऐसा ही करते हैं ना, है कि नहीं? वो शूटिंग यानी शिकार और चिड़ियों की कितनी शॉर्टेज है, कितनी स्कैरसिटी है और विंटर में डक के शिकार के क्या प्रॉस्पेक्ट्स होंगे, क्या संभावनाएँ होंगी, इस बारे में लगातार चीयरफुली रैटल ऑन करती रहीं, यानी खुशी खुशी बोलती रहीं। फ्रैम्पटन के लिए तो ये पूरी बातचीत बहुत ही हॉरिबल थी। वो तो पहले ही मानसिक रूप से परेशान था और अब शिकार के बारे में, चिड़ियों को मारने के बारे में सुनकर और भी ज़्यादा परेशानी महसूस कर रहा था। उसने हिम्मत दी, लेकिन कुछ ही हद तक सफल प्रयास किया कि बातचीत का रुख किसी कम डरावने टॉपिक, किसी कम गास्टली टॉपिक की तरफ मोड़ दिया जाए। उसे अंदाजा था कि उसकी होस्टेस उसकी तरफ बहुत थोड़ा सा ही ध्यान दे रही थी और उनकी आंखें तो फ्रैम्पटन से हट करके बार बार खिड़की और खिड़की के सामने जो लॉन था उधर देख रही थी। ये एक बहुत दुर्भाग्यपूर्ण संयोग ही था कि उसने अपनी विजिट आज उस दुखद घटना की एनिवर्सरी के दिन की थी। डॉक्टर्स मुझे कंप्लीट रेस्ट, मेंटल एक्साइटमेंट नहीं होना चाहिए, किसी भी प्रकार की तेज फिजिकल एक्सरसाइज नहीं करनी है, इसका ऑर्डर देने पर एकदम सहमत हैं, फ्रैम्पटन ने अनाउंस किया। वो वाइड स्प्रेड या काफी फैले हुए इस डिल्यूजन यानी इस भुलावे में काम कर रहा था कि एकदम अजनबी लोग और चांस एक्वेंटेंसेस यानी जिनसे कभी यदा कदा ही परिचय हो ऐसे लोग भी आपकी बीमारी और कमजोरी के लीस्ट यानी छोटे से छोटे डिटेल को उनके कारण और इलाज के बारे में जानने के लिए हंग्री यानी बहुत उत्सुक रहते हैं।
जहाँ तक डाइट का सवाल है, उसके बारे में डॉक्टरों में आपस में सहमति नहीं है, एग्रीमेंट नहीं है, उसने अपनी बात को जारी रखते हुए कहा। मिसेस सैपल्टन ने एक ऐसी आवाज़ में जो आखिरी क्षण में एक यौन यानी उबासी में बदल गई कहा, नहीं है? लेकिन फिर वो अचानक पूरी तरह खुश होकर के और सतर्क होकर के ध्यान देने लगी। लेकिन वो फ्रैम्पटन जो कह रहा था उस पर ध्यान नहीं दे रही थी। आखिरकार ये लोग आ ही गए, वो चिल्लाई। बिल्कुल ठीक चाय के समय पर आए हैं और इन लोगों को देखकर ऐसा नहीं लग रहा कि ये लोग muddy up to the eyes यानी बिल्कुल आँखों तक मिट्टी में सने हुए हैं। फ्रैम्पटन थोड़ा कांपा और फिर भतीजी की तरफ़ मुड़ा और उसने भतीजी को ऐसी नज़र से देखा जिससे वो अपनी संवेदना और सुहानुभूति यानी अपना सिंपैथेटिक कॉम्प्रिहेंशन उसे जता सके, उसे कन्वे कर सके। लेकिन बच्ची तो खिड़की के बाहर देख रही थी और उसकी आँखों में दिल दहला देने वाला डर यानी डेज्ड हॉरर दिखाई दे रहा था। एक गुमनाम डर से चौंक करके फ्रैम्पटन अपनी कुर्सी पर घूमा और उसने भी उसी तरफ़ देखा। शाम के गहराते धुंधलके में तीन व्यक्ति चलकर लॉन को पार करके खिड़की की तरफ़ आ रहे थे। उन तीनों के पास उनकी बाहों के नीचे गन्स थीं और उनमें से एक के पास एक सफ़ेद रंग के कोट का बोझ भी था जो उसके कंधों के ऊपर टंगा हुआ था। एक थका हुआ भूरे रंग का झबरा कुत्ता ठीक उनके पीछे पीछे आ रहा था। बगैर कोई आवाज़ किए हुए वो घर के पास आए और फिर एक भारी सी युवा आवाज़ ने शाम के अंधेरे में गाया, I say Bertie, why do you bound? Frampton ने हड़बड़ाहट में झपट करके अपनी छड़ी और हैट उठाया, फिर हॉल डोर, ग्रेवल ड्राइव यानी घर के अंदर का पथरीला रास्ता और front gate, they were dimly noted stages. अर्थात तेज़ी से भागते हुए उसको बहुत हल्का सा ही एहसास हुआ कि उसने इनको पार किया, क्योंकि वो तो हेडलॉन्ग रिट्रीट कर रहा था, यानी बगैर कुछ देखे सुने तेज़ी से भाग रहा था। रोड पर आते हुए एक साइकिल सवार को तो अपनी साइकिल को झाड़ी की तरफ़ मोड़ना पड़ा ताकि वो कोलिजन से या टकराने से बच सके। Here we are my dear, my dear हम आ गए। जिस व्यक्ति के पास सफ़ेद मैकिनटॉश यानी वाटरप्रूफ रेनकोट था उसने खिड़की से भीतर आकर के कहा, जब हम आ रहे थे तब एक आदमी बाहर भागा था, वो कौन था? मिसेस सेपल्टन ने कहा, वो एक बहुत ही एक्स्ट्राऑर्डिनरी यानी अद्भुत व्यक्ति मिस्टर नटेल थे और वो सिर्फ़ अपनी बीमारियों के बारे में ही बात कर सकते थे और गुड बाय कहे बगैर या माफ़ी मांगे बगैर जब आप लोग आए तो भाग गए। उनको भागता देखकर कोई भी सोच सकता है कि उन्होंने तो जैसे भूत देख लिया था।
भतीजी ने बड़ी शांति से कहा, मुझे लगता है वो इस झबरे कुत्ते को देखकर भागे होंगे। उन्होंने मुझे बताया था कि उन्हें कुत्तों से बड़ा डर लगता था। एक बार गंगा के किनारे कब्रिस्तान में या सेमेट्री में कुत्तों का एक झुंड उनके पीछे पड़ गया था और उनको वो रात एक नई खुदी हुई कब्र में गुजारनी पड़ी थी। कुत्ते ऊपर खड़े होकर के उनके ऊपर भौंक रहे थे और कुत्तों के मुंह से झाग भी निकल रहा था। और ये ऐसी घटना थी जिससे कोई भी अपनी नर्व खो सकता है या हिम्मत हार सकता है। बहुत कम समय में एडवेंचर स्टोरी या रोमांस बना लेना ये भतीजी की स्पेशलिटी था, यानी इसमें वो माहिर थी। एडवेंचर स्टोरी बनाने में वेरा माहिर थी। जब उसे पता चला कि फ्रैम्पटन उसकी आंटी के बारे में कुछ नहीं जानता, तो उसने एक कहानी बना दी कि आंटी के परिवार के लोग तो शिकार पर गए थे और फिर बॉग में ही खो गए थे। और वो जानती थी कि आंटी और बाकी लोग मिस्टर नटल के बारे में कुछ नहीं जानते, इसलिए उसने मिस्टर नटल के बारे में कहानी बनाई कि उन्हें तो एक बार कुत्तों ने इतना परेशान किया था कि अब वो कुत्तों को देखकर ही डर जाते हैं और इसीलिए वो स्पैनियल को देखकर डर के भाग गए थे। वैसे बच्चों, आप तो जानते हो ना कि मिस्टर नटल क्यों भागे थे? वो इसलिए भागे थे क्योंकि उन्हें लगा कि जब मिसेस सेपल्टन के परिवार के लोग मर गए थे तीन साल पहले, तो ये तो निश्चित रूप से उनके भूत हैं। आशा है बच्चों, इस वीडियो को देखने के बाद ये चैप्टर आपके लिए बिल्कुल इजी हो गया होगा। अगर आप आगे भी वीडियो देखते रहना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि जब भी कोई वीडियो अपलोड किया जाए तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल सके। और कमेंट्स के माध्यम से अपने सजेशंस या सुझाव जरूर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो के साथ। Many thanks for watching.